नमस्कार, आज की कहानी है सब कुछ तुम्हारे हाथ में है। एक आदमी रेगिस्तान से गुजरते वक्त बुदबुदा रहा था, कितनी बेकार जगह है ये, बिल्कुल भी हरियाली नहीं है और हो भी कैसे सकती है, यहाँ तो पानी का नामो निशान भी नहीं है। तपती रेत में वो जैसे जैसे आगे बढ़ रहा था, उसका गुस्सा भी बढ़ता जा रहा था। अंत में वो आसमान की तरफ़ देख झल्लाते हुए बोला, क्या भगवान, आप यहाँ पानी क्यों नहीं देते? अगर यहाँ पानी होता तो कोई भी यहाँ पेड़ पौधे उगा सकता था और तब ये जगह भी कितनी खूबसूरत बन जाती। ऐसा बोलकर वह आसमान की तरफ़ ही देखता रहा, मानो वह भगवान के उत्तर की प्रतीक्षा कर रहा हो। तभी एक चमत्कार होता है, नज़र झुकाते ही उसे सामने एक कुआँ नज़र आता है। वह उस इलाके में बरसों से आ जा रहा था, पर आज तक उसे वहाँ कोई कुआँ नहीं दिखा था। वह आश्चर्य में पड़ गया और दौड़कर कुएँ के पास गया। कुआँ लबालब पानी से भरा हुआ था। उसने एक बार फिर आसमान की तरफ़ देखा और पानी के लिए धन्यवाद देने की बजाय बोला, पानी तो ठीक है, लेकिन इसे निकालने के लिए कोई उपाय भी तो होना चाहिए। उसका ऐसा कहना था कि कुएँ के बगल में पड़ी रस्सी और बाल्टी दिख गई। एक बार फिर उसे अपनी आँखों पर यकीन नहीं हुआ। वह कुछ घबराहट के साथ आसमान की ओर देखकर बोला, लेकिन मैं ये पानी ढोऊँगा कैसे? तभी उसे महसूस हुआ कि कोई उसे पीछे से छू रहा है। पलट कर देखा तो एक ऊँट उसके पीछे खड़ा था। अब वह आदमी बिल्कुल घबरा गया। उसे लगता है कि कहीं वो रेगिस्तान में हरियाली लाने के काम में न फंस जाए और इस बार वो आसमान की तरफ़ देखे बिना तेज कदमों से आगे बढ़ने लगता है। अभी उसने दो चार कदम ही बढ़ाया था कि उड़ता हुआ एक कागज़ का टुकड़ा उसके ऊपर आकर चिपक जाता है। उस टुकड़े पर लिखा होता है, मैंने तुम्हें पानी दिया, बाल्टी और रस्सी दी, पानी ढोने का साधन भी दिया। अब तुम्हारे पास वो हर एक चीज़ है जो तुम्हें रेगिस्तान को हरा बना बनाने के लिए चाहिए। अब सब कुछ तुम्हारे हाथ में है। आदमी एक क्षण के लिए ठहरा, पर अगले ही पल वह आगे बढ़ गया और रेगिस्तान कभी भी हरा भरा नहीं बन पाया। बच्चों, कई बार हम चीज़ों के अपने मुताबिक न होने पर उसका दोष दूसरों को देते हैं। कभी हम सरकार को दोषी ठहराते हैं, कभी पेरेंट्स को, कभी कंपनी को, तो कभी भगवान को। पर इस ब्लेम गेम के चक्कर में हम इस इम्पोर्टेंट फैक्ट को इग्नोर कर देते हैं कि एक इंसान होने के नाते हम में वो शक्ति है कि हम अपने सभी सपनों को खुद साकार कर सकते हैं। शुरुआत में भले लगे कि ऐसा कैसे संभव है, पर जिस तरह इस कहानी में उस इंसान को रेगिस्तान हरा भरा बनाने के लिए साधन मिल जाते हैं, उसी तरह हमें भी एफर्ट करने पर अपना गोल अचीव करने के लिए ज़रूरी सारे रिसोर्सेज मिल सकते हैं। पर समस्या ये है कि ज़्यादातर लोग इन रिसोर्सेज के होने पर भी उस आदमी की तरह बस कंप्लेंट करना जानते हैं, अपनी मेहनत से अपनी दुनिया बदलना नहीं। तो चलिए आज इस कहानी से सीख लेते हुए हम शिकायत करना छोड़ें और ज़िम्मेदारी लेकर अपनी दुनिया बदलना शुरू करें, क्योंकि सचमुच सब कुछ तुम्हारे हाथ में है। धन्यवाद।